हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे चैनल ecohill agri में। तो इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे? इस वीडियो में हम लोग Plymouth Rock chicken breed के बारे में पढ़ेंगे। तो Plymouth Rock जो होता है वो एक अमेरिकन क्लास की breed है, ठीक है, अमेरिकन breed है poultry की। सबसे पहले इसका हैबिटेट देख लेते हैं, यानी ये कहाँ पाया जाता है। तो ये अमेरिका में पाया जाता है, इसीलिए इसको अमेरिकन breed के अंदर भी रखा गया है। अगर बात करें इसके वेटेज की, यानी कि वज़न की, तो Plymouth Rock के कॉक यानी कि मेल का वज़न होता है, वेट होता है 4.5 केजी और फीमेल यानी कि हेन का वज़न होता है, वेट होता है 3.5 केजी। और अगर बात करें इसके यूटिलिटी की, मतलब किस पर्पज़ से इसका यूज किया जाता है, किस पर्पज़ के लिए इसका यूज किया जाता है, तो ये ब्रॉयलर प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है और एग प्रोडक्शन के लिए भी ये यूज किया जाता है। अब मैं बताता हूँ ब्रॉयलर क्या है, ठीक है। तो ब्रॉयलर एक यंग चिकन है जो कि 10 वीक से आ, कम उसका एज होता है और ब्रॉयलर को हम फ्रायर भी बोलते हैं। अगर बात करें इसके टाइप ऑफ कॉम्ब की, यानी किस टाइप का कॉम्ब इसके पास होता है, तो Plymouth Rock chicken breed के पास सिंगल टाइप का कॉम्ब होता है और इसके ईयर लोब का कलर रेड यानी कि लाल होता है। अब बात करें इसके स्किन की कलर की, तो ये बेसिकली वाइट और ब्लैक स्ट्रिप में पाया जाता है। अगर इसके सैंक को देखें तो इसके सैंक का कलर होता है येलो, यानी सैंक यानी कि लेग, ठीक। और इसके लेग में क्या फीदर होता है? नहीं, इसके लेग में कोई फीदर नहीं होता है। और हाँ, और ये ब्राउन कलर की एग प्रोड्यूस करती है, ब्राउन कलर की एग, यानी कि इसके अंडे का जो ऊपर वाला कवर होता है वो ब्राउन कलर का होता है। होप आपको Plymouth Rock chicken breed के बारे में सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।